नमस्कार, मेरा नाम युवराज और आप News4Nation देख रहे हैं। bihar की राजनीति में लगातार फेरबदल देखा जा रहा है। बात कर दी जाए अगर पूर्व विधायक या फिर विधायकों की, तो वह लगातार अपना पाला बदल रहे हैं। एक ऐसा ही नाम manjit singh का है जो दो बार के पूर्व विधायक हरसिद्धि से रह चुके हैं और अब बात चल रही थी कि वह Tejashwi Yadav के गुट यानी आरजेडी में शामिल होने वाले हैं, मगर मंत्री leshi singh के साथ जब वह नीतीश कुमार के पास पहुंचते हैं और बंद कमरे में मुलाकात होती है तो यह बात सामने आती है कि अब manjit singh वापस पुनर्वापसी करेंगे, यानी जेडीयू में ही वापस जाएंगे। आपको ये बता दें कि पिछले बार विधानसभा चुनाव में manjit singh ने स्वतंत्र चुनाव लड़ा था और वहां से वह जीत कर भी आए थे। जिस तरह से manjit singh पूर्व विधायक जेडीयू के खुद जेडीयू से नाराज चल रहे थे और लगातार खबरें चल रही थी कि वह तेजस्वी का साथ आ जाएंगे, यानी कि वह आरजेडी का दामन थाम लेंगे, मगर मंत्री leshi singh के समझाने और फिर नीतीश कुमार के साथ मीटिंग करने के बाद अब यह बात साफ हो गई है कि पूर्व विधायक manjit singh वापस से घर वापसी करेंगे और फिर आज जेडीयू का साथ थामेंगे। आपको इस खबर के बारे में विस्तार से बताते हैं और बताते हैं कि यह मनमुटाव की स्थिति कब बनी और अब वह कब तक पुनर्वापसी कर सकते हैं। अपने दल से बागी हो गए बैकुंठपुर के पूर्व जदयू विधायक manjit singh की आज जदयू में वापसी होने वाली है। पार्टी के वरिष्ठ नेताओं विजय कुमार चौधरी, ललन सिंह, प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंह कुशवाहा आदि की मौजूदगी में वे जदयू की सदस्यता लेंगे। गौरतलब हो कि विधानसभा चुनाव में टिकट नहीं मिलने पर मंजीत बागी हो गए और उन्होंने एनडीए प्रत्याशी के खिलाफ बतौर बागी चुनाव लड़ा था। इसके बाद जदयू ने सभी बागियों को पार्टी से निलंबित कर दिया था। पिछले माह की आखिर में Tejashwi Yadav से मुलाकात के बाद manjit singh ने राजद की सदस्यता लेने की घोषणा की थी, लेकिन 2 जुलाई को मंत्री leshi singh, मंत्री विजय चौधरी की मौजूदगी में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात के बाद उन्होंने अपना मन बदल लिया। इस भेंट के बाद manjit singh ने यह भी कहा था कि वे कभी जदयू से अलग नहीं रहे, नीतीश कुमार हमेशा उनके नेता हैं, थे और रहेंगे। अटकलें यह भी लगाई जा रही हैं कि manjit singh के जदयू ज्वाइन करने के बाद दल के कुछ और नेताओं की पार्टी में पुनर्वापसी हो सकती है। तो पिछली विधानसभा चुनाव में एक तरह से manjit singh ने अपने बागी तेवर को दिखाया और फिर एनडीए प्रत्याशी के खिलाफ कुछ चुनाव लड़के यह साफ कर दिया था कि जब उन्हें टिकट जदयू की तरफ से नहीं मिला तो वह बागी हो गए थे। आपको ये भी बता दें कि लगातार यह अटकलें थी कि Tejashwi Yadav से मुलाकात करने के बाद manjit singh आरजेडी की तरफ हो चलेंगे, मगर मंत्री leshi singh, मंत्री विजय चौधरी के साथ जब वह नीतीश कुमार के पास पहुंचते हैं, बंद कमरे में मुलाकात होती है, तो उनका सारा व्यक्तित्व बदल जाता है और फिर कैमरे के सामने वह यह कहते फिरते हैं कि नीतीश कुमार ही उनके नेता हैं।
आपको ये भी बता दें कि आज यानी जदयू कार्यालय में उनकी घर वापसी होगी। नीतीश कुमार के साथ साथ तमाम जदयू के प्रमुख नेता इस कार्यक्रम के दौरान उपस्थित रहेंगे और पूर्व विधायक manjit singh की घर वापसी को लेकर जितनी भी खबरें थी वह अब पुष्टि हो जाएगी। लगातार खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।